नमस्कार, मैं कनक, आप देख रहे हैं अर्थ प्रकाश। आइए नजर डालते हैं आज की कुछ खास खबर।
हिमाचल के चुनावों को लेकर आज हम अ, बद्दी कॉन्स्टिट्यूशन के गांव लोधी माजरा में आए, जो कि बद्दी से तकरीबन 14-15 किलोमीटर आगे है। अ, दून कॉन्स्टिट्यूंसी है ये। तो इसमें अ, हम बात करेंगे, कुछ गांव के लोग हैं, चौपाल की तरह बैठे हैं, आज इनसे बात करते हैं कि इनकी क्या क्या समस्याएं हैं, सरकार से क्या डिमांड है और आने वाले समय में क्या देखते हैं कि किसका यहाँ पर उम्मीदवार अ, सक्षम लग रहा है। तो बात करते हैं। अ, सत श्री अकाल जी, पहले आप अपना नाम।
ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਗਿਆਨ ਸਿੰਘ।
अच्छा, यहाँ क्या क्या समस्याएं मेन?
समस्या जी इस एरिए में, साडे बद्दी एरिए में अस्सी परसेंट ट्रांसपोर्टर है, जो गाड़ियाँ अपनी खुद भी चलाते हैं, गाड़ियाँ यूनियन में भी चलती हैं। तो आने पिछले वाली सरकार ने, बीजेपी ने लॉकडाउन के बीच में पहले तो हमारा टैक्स फ्री कर दिया, अभी आपको कोई टैक्स नहीं भरना पड़ेगा, गुड टैक्स है जो हिमाचल का। उसके बाद साल साल गाड़ी हमारी खड़ी रही हैं। उसके बाद अभी डंडा दे रखा है हमारे, भाई ये टैक्स भरो ना तो यहाँ पे काम है और गाड़ियाँ हमारी यहाँ इतनियाँ नीचे चल जा चुकी हैं। और एक गवर्नमेंट ने असूल निकाल दिया, अभी दस साल बाद गाड़ी नहीं चलेगी रोड पर। पंद्रह पंद्रह लाख की गाड़ी है, हमारे को गवर्नमेंट बोलती भी इसको बेचो कबाड़ में और नई गाड़ी खरीदो,
पूरी तरह से कंडम कर दो।
हाँ, पूरी तरह से कंडम कर दो। और पंद्रह लाख की गाड़ी हम उसको कांडे पे बे- खड़ी करके बेचेंगे तो हमारा क्या बनेगा? हम तो ख़त्म हो गए यहाँ पे। ये पीछे वाली सरकारें थी जो, इन्होंने हमारी ट्रांसपोर्ट की सब बर्बादी कर दी जी।
लेकिन आ, आ, कुछ लोग तो ये कहते हैं बीजेपी की सरकार जो है व्यापारियों की सरकार है, व्यापारियों की तरफ ज़्यादा ध्यान देती है।
ऐसा कुछ नहीं है जी, ब- हर एक बंदे पे ध्यान देना चाहिए ना। जब व्यापारी पे ध्यान दे दे दिया तो जो गाड़ी म, अपना गाड़ियाँ, जिनका गाड़ियाँ का बिजनेस है वो कहाँ जाएंगे? वो तो ख़त्म हो गई, हो गए, ख़त्म है, ख़त्म है इस टाइम।
तो जैसे आ, आप यहाँ से आ, आप बताएंगे कुछ, अपना नाम क्या है जी?
मेरा नाम है जी रविंदर सिंह। मैं एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी में जॉब करता हूँ एज ए इंस्ट्रक्टर। तो पहले तो सबसे बड़ी समस्या जो है जी वो रोज़गार की समस्या है। अगर हमारे यूथ को एम्प्लॉयमेंट नहीं है, इन सरकारों ने कोई रोज़गार नहीं प्रोवाइड करवाया, रोज़गार नहीं मिलता है। अगर बाई चांस किसी को रोज़गार मिला भी है 2002 के बाद, 2002 के बाद अगर रोज़गार, तो इन सरकारों ने पेंशन बंद कर दी है। हम प्राइवेट सेक्टर में जॉब करते हैं, हमें ईपीएफ की एक योजना है, एम्प्लॉयज़ प्रोविडेंट फंड, उसके अंडर हमें पेंशन मिलती है, फैमिली पेंशन। जब हमें वो पेंशन मिलेगी रिटायरमेंट के बाद आफ्टर 58 इयर्स, आज मेरी एज 50 इयर्स है, अगर आज मैं नौकरी छोड़ देता हूँ तो मेरे को पचास साल की उम्र में भी पेंशन लग सकती पर वो बहुत कम लगेगी। अगर मैं ਅਠਵੰਜਾ साल की एज में वो पेंशन लूँगा, ਅਠਵੰਜਾ साल की एज में, तो आठ साल मेरे को वेट करना पड़ेगा। अगर मेरी डेथ हो जाती है पाँच साल के बाद ही, ਪਚਵੰਜਾ साल की, वो मेरी पेंशन नहीं मिलेगी, मेरी वाइफ को मिलेगी, वो कम मिलेगी। अगर उसकी भी डेथ हो जाती है तो जीरो हो जाएगा। जो मेरा फैमिली पेंशन में पैसा गया है वो सारा ही जीरो हो जाएगा, गवर्नमेंट के खाते में जाएगा। तो ये गवर्नमेंट की जो पॉलिसी है ये जनता की फेयरवेल के लिए के लिए नहीं है। ये सरकार ने ऐसी पॉलिसी बनाई है कि सरकार के पास ही फंड इकट्ठा हो। सेकंड थिंग, जो सरकारी कर्मचारियों की पेंशन लगती थी पहले, जिसको ओपीएस बोलते हैं, ओल्ड पेंशन स्कीम, वो इन सरकारों ने टोटली बंद कर दी है। तो सरकारी कर्मचारी जो है एडियाँ रगड़ते रहे कि भाई हमारी पेंशन चालू कर दो, तो कोई पेंशन उन्होंने चालू नहीं की। न्यू पेंशन स्कीम बनाई है, वो जस्ट लाइक जो प्राइवेट सेक्टर में ईपीएफ की पेंशन है वो वैसे ही है, सेम उसी पैटर्न पे है। जब तक पेंशन लगेगी रिटायरमेंट तक, रिटायरमेंट के बाद अगर किसी की पेंशन तीन हज़ार फिक्स होती है, सपोज पैंतीस सौ फिक्स होती है, उसके मरते दम तक वो पैंतीस सौ ही रहेगी, उसमें कोई बढ़ोतरी नहीं होती, इसमें कोई बढ़ोतरी नहीं होती। तो हमारी तो ये डिमांड है कि ये बहुत ही बड़ी गंभीर समस्याएं हैं। सरकारें खाली अपनी डेवलपमेंट करती है, अपने अपने खजाने भरती है, अपनी पार्टियों के खजाने भरती है, ताकि पाँच साल के बाद वो खजाने को खर्च करके इलेक्शन जीता जा सके। आम जनता के फेयरवेल के लिए इन सरकारों की कोई पॉलिसी नहीं है। एक आम आदमी पार्टी की स्कीम जो पंजाब में सरकार आई है, उन्होंने ओपीएस वहाँ बहाल कर दी है, ओल्ड पेंशन स्कीम। क्या हमारे हिमाचल के कर्मचारियों के साथ ऐसा सौतेला व्यवहार क्यों किया जा रहा है? हमारा तो सरकार से ये रोष है कि ये जो स्कीमें हैं ये सबको मिलनी चाहिए। क्या हम किसी दूसरे देश के नागरिक हैं? हम क्या पाकिस्तान से आए हैं या बांग्लादेश से आए हैं? हमारे साथ सौतेला व्यवहार क्यों किया जाता है? ठीक है। दूसरा फिर वोट की राजनीति के लिए धर्म की राजनीति की जाती है, जो कि बहुत गलत। यहाँ एजुकेशन की कोई पॉलिसी नहीं है, जैसे विदेशों में होती है, बच्चों को फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करा जाती है, फ्री हेल्थ प्रोवाइड कराया जाता है।
लेकिन अभी तो अ, बोल रहे हैं कि जो हिमाचल के सरकारी स्कूल हैं उनको भी स्मार्ट स्कूल बनाया जा रहा है।
सर, बोलने और करने में बहुत फ़र्क है। प्रत्यक्ष को प्रमाण की ज़रूरत नहीं होती। हम आपको ले जाते हैं स्कूलों में, जाके दिखाते हैं कैसे स्कूल है। हम भी सरकारी स्कूलों में पढ़े हैं, सरकारी स्कूलों को वही लेवल है। जब से केजरीवाल सरकार दिल्ली में आई है और पंजाब में आई है, उस सरकार ने मुद्दा उठाया एजुकेशन का, तो उस मुद्दे के बाद इन सरकारों का ध्यान थोड़ा सा ये एजुकेशन की ओर जाना शुरू हुआ है। अभी सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा है कि हम पीएम श्री योजना शुरू कर रहे हैं। आज तक सरकारों का ध्यान नहीं था इस पर। कितने साल कांग्रेस ने राज किया, आठ साल, पिछले आठ सालों से बीजेपी राज कर रही है। पहले भी बीजेपी राज करके किसी ने आजकल आज तक एजुकेशन का मुद्दा नहीं उठाया। हमारे छोटे छोटे फूलों जैसे बच्चे हम प्राइवेट स्कूलों में लगाते हैं, इनकम का कोई सोर्स नहीं है। केजी में क्लास में एडमिशन कराते हैं, पंद्रह हज़ार एडमिशन लगती है, अगर थोड़ा सा स्टैंडर्ड अप है तो बीस हज़ार लगती है। फीस विद ट्रांसपोर्ट चार्जेस पच्चीस सौ तीन हज़ार कहाँ से दें? हमारे पास रोज़गार नहीं है, प्राइवेट सेक्टर में रोज़गार करते हैं। सबसे बड़ा मुद्दा तो एजुकेशन का है, रोज़गार का सबसे बड़ा मुद्दा है, हेल्थ का सबसे बड़ा मुद्दा है। हमारी सरकारों से बेनती है कि प्लीज़ जनता के फेयरवेल के लिए काम करें, जैसे केजरीवाल सरकार कर रही है। सेंट्रल गवर्नमेंट से भी हम अपील करते हैं कि ऐसे ऐसी पॉलिसी बनाओ जैसे विदेशों में स्टेजों पे खड़ के बहुत बड़ी बड़ी अनाउंसमेंट की जाती है कि हम ये कर रहे हैं, विदेश से ये नीति, पर वो धरातल पे लागू नहीं होती। धरातल पे ऐसी कोई नीति नहीं है। हम यहाँ बहुत ही मतलब उत्साहित नहीं, हतोत्साहित हैं कि हमारा तो मॉरली हम इतने डाउन हो गए हैं कि हम कहाँ जाएं, लगता है देश छोड़ के चले जाएं कहीं। पर वो बात दूसरे
बेरो बेरोजगार की बेरोजगार की बात करते हैं तो आइए बात करते हैं युवा से हमारे साथ जुड़े हुए हैं। नमस्कार जी, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम जी मान सिंह है।
मान सिंह जी, अभी कल जयराम ठाकुर जी ने भी कहा है कि हिमाचल में जो उनका कार्यकाल रहा है उन्होंने बड़ा अच्छा किया है। बेरोज़गारी पे उन्होंने बोला है कि हमने सरकार ने उनकी पचास हज़ार लोगों को रोज़गार दिया है बावजूद कोरोना की, जो कि बहुत ही एक दया दयाहीन वो था। तो आपको क्या लगता है कि युवाओं को नौकरी मिल रही है?
सर एक्चुअली ये सिर्फ नंबर्स हैं जो दिए जाते हैं हमेशा। अगर कोई ग्राउंड रियलिटी चेक करे तो कोई पता नहीं चलता किसे मिली है। जो बंदे यहाँ जॉब कर रहे थे, जो बाहर से आके प्रवासी भी जॉब कर रहे थे, कोरोना के टाइम उनकी भी बहुत सारी जॉब्स गई हैं। अभी भी अगर हम हमारे लोकल में इतनी कंपनियां हैं जो मतलब सैलरी देती हैं नौ हज़ार के आसपास, जबकि जो हमारी गवर्नमेंट ने मिनिमम सैलरी साढ़े दस हज़ार फिक्स की है। तो ये जस्ट नंबर दिखाने से कुछ नहीं होता। अब सेंट्रल गवर्नमेंट ने हमारी आर्मी की जो स्कीम थी उसे अग्निवीर में कन्वर्ट कर दिया। अग्निवीर हमारे गांव के, मैं खुद ट्राई कर रहा था पहले, हमारे गांव के कई बच्चे थे जो ट्राई कर रहे थे भर्ती होने के लिए, बट जब से जिन्होंने हम ग्राउंड भी क्लियर किया था, पहले दो साल तक उनका कोई आगे एग्ज़ाम नहीं हुआ, और उसके बाद जो ग्राउंड क्लियर हुआ था जिनका, उनका दोबारा से फिर से सब कुछ कैंसिल कर दिया गया कि दोबारा से तुम्हें भर्ती करने देखनी पड़ेगी। तो जब इस स्कीम में बंदा जाता है, चार साल के लिए रहता है, उस टाइम जो इनकम आती है वो मेरे ख्याल से इतनी होती है ताकि वो अपनी शादी कर सके। और जब तक चार साल में कोई बंदा परफेक्ट जब तक फ़ौजी बनने लगता है, जब तक तो मतलब उसे निकाल दिया जाता है। जो गवर्नमेंट की स्कीम है, जैसे ट्वेंटी फाइव परसेंट पक्के करते हैं, उसके बाद बाकी सेवेंटी फाइव परसेंट को निकाल दिया जाएगा। ये जस्ट एक इलेक्शन का स्टंट लग रहा है मेरे हिसाब से 2024 के लिए एक नंबर बढ़ाने के लिए। क्यों
लेकिन अभी ये कह रहे हैं कि अभी हम आने वाले टाइम में जो उनका टारगेट है वो कहते हैं जी हम जो बेरोज़गारी है इसको बहुत कम करेंगे, आने वाले कुछ सालों में कुछ लाख जो है नौकरियां भी निकालेंगे।
एक्चुअली सर पहले जब मोदी जी आए थे उस टाइम सर उन्होंने कहा था कि हर साल दो करोड़ रोज़गार देंगे, तो वो आज तक तो पता नहीं चला कहाँ किसे मिले हैं रोज़गार, क्योंकि हमारे गांव के भी कुछ लड़के हैं जिन्होंने जैसे बी फार्मा किया दो साल पहले की होगी, दो साल से ऐसे बैठे हैं, जॉब नहीं मिल रही। हम हमारे इंजीनियरिंग बीटेक वाले बहुत बंदे ऐसे बैठे हैं जिन्हें इंजीनियरिंग एम मतलब एम टेक तक की है और वो कई कई साल वेट करके सरकारी जॉब के लिए ट्राई करते रहे, बट जब पोस्ट नहीं निकली तो चार चार पाँच पाँच साल बाद प्राइवेट नौकरियों में लगे हैं वो।
तो अ, अ, बात करते हैं भाई साहब से। अ, आपका नाम क्या है जी?
गुरदीप सिंह।
गुरदीप जी, आ- आपका क्या कहना है कि अ, क्या समस्याएं जो हैं आपके इलाके में हैं और क्या युवाओं को
सर अभी तक जितना हमने कवर किया है, मतलब हम भी पहली बार गए हैं, वैसे आज तक हम घूमे नहीं पॉलिटिक्स में, तो पहली बार जो हमने कवर किया ऊपर साई है, साई में कवर किया था, तो वहाँ पे तो मतलब इतनी गरीबी है अभी भी ना तो वहाँ पे जाने को रास्ता है, अ, तो तीन तीन किलोमीटर पे एक घर है, बिल्कुल पहाड़ चढ़ के वहाँ पे जाना पड़ता है। तो वहाँ के कई हमने मतलब जो युवा थे उनसे बात की है, तो उनका कहना था उनकी उम्र पैंतीस साल हो गई है अभी तक उनकी शादी नहीं हुई है, क्योंकि जो उनका जो एरिया है वो बहुत बैकवर्ड एरिया है। तो सरकारें आती हैं पाँच साल बाद शक्ल दिखाती हैं, पाँच साल में वादे करके जाएगी कि हम करेंगे।
हाँ।
सर अभी हमने अपने एरिया में देखा है, मतलब इलेक्शंस आते हैं तो अलग अलग पार्टीज़ आती हैं, सब वो वादे करके जाएंगी कि हम ये विकास करेंगे, ये विकास करेंगे, तो अभी तक हमें कोई विकास नहीं दिखा। मुझे बी फार्मा किए दो साल हो गए हैं, तो जॉब के लिए पूछते हैं तो जिसने सर दस पंद्रह लाख लगा दिया है नो अपनी पढ़ाई पे, वो सात आठ हज़ार की जॉब नहीं करेगा। तो किसी विधायक पा विधायक के पास जाएंगे, वो बोलेंगे हमारे हाथ का काम नहीं है। तो अगर विधायक के हाथ का काम नहीं है तो आम जनता तो कुछ नहीं कर सकती उसमें। और
लेकिन अ, अ, कल अ, बड़ी बात हुई है कि हम अ, जैसे एम्स आया है यहाँ पर और भी हॉस्पिटल आए, कहते हैं उसके लिए रोजगार बड़े खुले हैं।
हाँ तो सर अभी कर रहे हैं, तो अब दो दो साल से मैं फ्री बैठा हूँ, ना जॉब है ना कुछ है। तो ये वादे तो बहुत कर देते हैं कि हाँ हम आपको ये करवाएंगे वो करवाएंगे। जो इनके अपने आदमी हैं वो सबके पास मतलब सबको जॉब मिल रखी है, सबको कुछ सब मतलब सब कोई बेरोज़गार नहीं है। इनका जो है, जो आम जनता है वो मतलब बेरोज़गार बैठी है इस टाइम। और अगर हम इंडस्ट्रीज़ में जाते हैं कहीं पे भी तो उनका जवाब एक ही होता है कि आप लोकल हैं, यहाँ पे आपको जॉब नहीं मिलेगी।
नहीं, लोकल की तो सबसे पहले अ, होता है कि लोकल पहले जॉब देंगे।
नहीं सर, आप किसी आप हमारे साथ जा सकते हैं, तो यहाँ पे यही है कि आप लोकल हैं, आपको यहाँ पे नौकरी नहीं मिलेगी। मतलब कहीं का भी जो दून का है उनको यहाँ पे नौकरी नहीं है। जो बाहर के आदमी है वो वहाँ पे यहाँ पे आके जॉब कर रहे हैं, लेकिन जो लोकल है वो यहाँ पे जॉब नहीं कर सकता।
तो आइए बात करते हैं, एक और हमारे साथ सज्जन जुड़े हुए हैं। अ, नम, अ, नमस्कार जी, आपका क्या नाम?
राम सिंह है जी।
राम सिंह जी, क्या क्या और समस्याएं इस इलाके में इन लोगों को हैं जो अपेक्षाएं पे उतरी हैं?
सर हाँ जी हाँ जी, हमारे यहाँ पे सबसे बड़ी बात तो ये है कि कोई भी सरकार है, चाहे बीजेपी सरकार है चाहे कांग्रेस की सरकार है, ये सभी आते हैं जी पाँच साल बाद ही दिखाई देते हैं आम तौर पर। अभी समझ लो एक महीने से ये पूरे गांव में पूरा इन्होंने पूरा छाए हुए हैं कि हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, लेकिन जैसे ही इलेक्शन हो जाएगा और जीत गए, हार जीत हो गई, उसके बाद कोई दिखाई नहीं देता। सिर्फ पाँच साल, पौने पाँच साल में जब होने में एक या दो महीने हो रह जाएंगे, तब ये लोग यहाँ आएंगे और फिर वही लुभावने सपने दिखाएंगे, हम आपको ऐसा कर देंगे, यहाँ वो स्कूल बन जाएगा, यहाँ कॉलेज खोलेंगे हम, यहाँ पर आपको बड़ी बड़ी नौकरियाँ मिल जाएंगी। लेकिन यहाँ पे हमारे, हम नालागढ़ से हैं, अपने दून कॉन्स्टिट्यूंसी से हैं हम लोग, यहाँ पर एक भी ऐसा हमारे यहाँ पे हॉस्पिटल नहीं है। हमारे यहाँ पे जो नज़दीक है नालागढ़ का एक सरकारी अस्पताल है जी, अगर हम उसमें जाते हैं, कोई आम जाके कोई अपना चेकअप करवाते हैं, तो पहले तो वहाँ बोल देते हैं कि ये तो जी हमारी मशीन ख़राब है, आप बाहर से, बाहर बहुत सारे खुले हुए हैं प्राइवेट, वहाँ पे चेक करवा के लाओ भी, यहाँ तो बहुत टाइम लग जाएगा, एक महीने में अ, कभी दस दिन लग जाएंगे रिपोर्ट आने में, भाई आप वहाँ जाओ आपको साथ के साथ रिपोर्ट मिल जाएगी। दूसरी बात, फिर वो रिपोर्ट आएगी, चलो वो भी करवा लेते हैं, सारे महंगे टेस्ट है, सारा कुछ है। हम एक आम गरीब आदमी है, आम जनता है जी, तो हमारे पास ना कोई इतनी कोई सरकारी नौकरी है ना कोई कुछ है। तो जैसे हमारा टेस्ट हो जाता है, टेस्ट की रिपोर्ट के मुताबिक हम उनको डॉक्टरों को चेक करवा करवाते हैं, दवाइयाँ लिख देते हैं, जाओ जी आप दवाई ले लो। वहाँ सरकारी अस्पताल में बड़ी हद कोई बीस पचास रुपए की जो कोई दवाई है वो शायद मिल जाएगी, कई बार तो पैरासीटामोल ही है ज़्यादातर इनके पास, बाकी कोई दवाइयाँ है नहीं। और फिर ये बाहर लिख देंगे जाओ जी आप, फिर हमें मेडिकल स्टोर में जाना पड़ेगा प्राइवेट में, वहाँ हज़ारों रुपए के बिल बन जाते हैं और फिर भी हमारा इलाज सही प्रॉपर नहीं। यहाँ पे हमारे कोई ऐसा सरकारी अस्पताल नहीं है जहाँ हम जाके टेस्ट करवाएं, हमारे टेस्ट फ्री हो जाए और हमें सरकारी दवाइयाँ मिले। हमारी अब उम्र देख लो चालीस पचास के बीच में है हमारे, हर आदमी आज का बीमार है, किसी को कोई बीमारी लगी, किसी को कोई, लेकिन यहाँ दवाई नाम की, हॉस्पिटल नाम की चीज़ नहीं है। और ज़्यादा करेंगे कोई ज़्यादा कोई सीरियस होगा उसको पीजीआई रेफ़र कर देंगे। पीजीआई जाते जाते रास्ते में ही कई बार तो राम नाम सत्य हो जाती है जी।
तो आइए, आपने देखा है कि यहाँ पर इस कॉन्स्टिट्यूंसी में जो सबसे बड़ा मुद्दा है बेरोज़गारी, अ, शिक्षा और स्वास्थ्य एक, एक मुद्दा है जो कि लोगों में आम है कि एक सरकार से रो, रोष भी दिख रहा है कि इस- पिछले पाँच साल में सरकार ने इनके लिए कुछ नहीं किया। हालांकि सरकार, बीजेपी सरकार इसके पीछे एक कोरोना का भी एक बताती है, बहाना बता रही है कि कोरोना काल में जो काम हो पाए हैं वो कर दिए हैं, पचास हज़ार नौकरियां भी दी हैं, लेकिन यहाँ के युवाओं में काफ़ी रोष नज़र आ रहा है। मैं करमजीत सिंह मुनीस के साथ बद्दी।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।